विडियों में हम बात करेंगे यहां पर पोस्ट आये हैं और यह पोस्ट प्रोजेक्ट के अंतरगत आई है प्रोजेक्ट का नाम है आप लोग देख रहे सकते हैं कॉफिप प्रोडक्शन फॉर इनकम जेनरेशन आफ ट्राइब्स इन बस्तर प्लेटू जगदलपूर के अंत दिसकस करेंगे और इसके लिए walk in interview आप लोगों को यहां पर देख सकते हैं date कि walk in interview के माध्यम से यह application यहाँ पर आप लोग देख सकते have working interview का जो दिनान्ख है' 80.1.2021 को conduct किया जाएगा और यहां पर देखेंगे technical assistant के दो पोंस्ट हैं उसी तरीके से field असिस्टेंट के दो पोस्ट है वोकिन इंटर्व्यू के माध्यम सी ये वैगेंसी को फूल फूल किया जाएगा और प्रोजेक्ट का नाम कॉफी प्रोडक्शन फॉर इंकम जेनरेशन आप ट्राइब सीन बस्तर प्लेटू ये लिखा हुआ है और इसके लिए जो क्वालिफिकेशन मांगी गई है वह यहां पर देख सकते हैं मसी होटी कल्चर मांगा गया है देन उसके बाद ब्सी इन होटी कल्चर विद फॉर यह डिगरी कोर्सेज मांगा गया है वरकिंग एक्सपिरियंस आपको है या बस्तर रिजन में आप रहते हैं लोकल में यह वेकेंसी है और उसी तरीकी से फिल्ड असिस्टेंट के यहां पर होटी कल्चर के ब्सी मांगा गया है वरकिंग एक्सपिरियंस इन बस्तर रिजन और लोकल लेंगवेज प्रोफिसियंट मांगा गया है और इसके लिए सेलरी पंद्रह हजार रुपय है और इस वेक कंडिडेट सेल भी सब्मेट दियर बायो डेटा टुडीन कॉलेज ओफ और इसमें इमेल के माध्यम से आप अपना एप्लिकेशन कर सकते हैं और एप्लिकेशन का फॉर्मेट आपको यूनिशिटी की वैबसाइट से ही मिल जाएगा आईजी के वी डॉट एजी डॉट इन क आप सुबा मॉर्निंग में जमा कर सकते हैं और इंटर्व्यू का डेट रहेगा आठरा को ही साड़े गारा बजे से और वेन्यू रहेगा डीन कॉलेज ओफ होटी कल्चर एंड रिसर्च इस्टेशन जगदलपूर तो यह था एक प्रोजेक्ट पे वैकेंसी इंद्रा गां देखेंगे दोस्तो उसके लिए 했는데 यहां पे निकाले गये हैं यह देख सकते हैं ज्यारफ की पोस्ट है और इसके लिए भी यहां पर application निकाले गया है और ह्कें इंटर्व्यू के माध्यम से यह application आठ पोस्ट भरे जाएंगे तो देख सकते हैं इसके लिए वक इन इंटर्व्य के माध्यम से 17 11 को यहां पर इस प्रोजेक्ट जो प्रोजेक्ट है प्रोजेक्ट का नाम देख सकते हैं इसके यह प्रोजेक्ट का नाम है और नेम आप दी पोजिशन यह आपका जयाराफ और और SRF की पोस्ट है अगर आप तीन साल यहां पर रह जाते हैं दोस्तों तो थर्ड यहर में आपको SRF यहनि की सिनियर रिशर्च फैलो के तौर पर काम कर सकते हैं इसी प्रोजेक्ट पर और इसके लिए या eligibility मांगी गई है M.Tech और M.E. इन अक्रिकल्चर एंजिनरिंग विद इस स्पेसलाइजेशन इन सोल स्वाइल साइंस एंड वाटर एंजिनरिंग में और इरिगेशन एंड ड्रेनिंग एज एंजिनरिंग किये हैं या फिर स्वाइल या वाटर या कन्वर्ज सेशन कन्वर्जन ओफ एंजिनरिंग या फिर वाटर कंजर्वन कंजर्वेशन एंजिनरिंग और उसी तरीके से वाटर रिसोर्स डेवलप्मेंट एंड मैनेजमेंट वाटर मेनेजमेंट एंजिनरिंग तो यह सारा कुछ अगर आप एलिजिबली रखते हैं तो इस पोस्ट के लिए आप अपलाई कर सकते हैं यहां पर डिजाइबल नॉलेज ओफ रेमोट सेंसिंग यह मांगा गया और हाइडरोलोजी मौडलिंग मांगा गया तो अगर आप फ पोस्ट हो जाएगी और आपको 35,000 सेलेरी प्लस हरे मिलेगा और यहां पर देख सकते हैं कोई आप लोगों को यहां पर डिये या टिये नहीं मिलेगा और यहां पर देख सकते हैं इंटरव्यू का वेन्यू इंटरव्यू का वेन्यू देख सकते हैं आप लोग यहां पर ज जिनेरिंग इंद्रा गांधी क्रिसीविज से विद्धाले रायपूर में देड़ बजे से साड़े पांच बजी के बीच में यह इंटरव्यू आयोजीत किये जाएंगे के 17 तारीक याद रखेगा 17 11 2021 को तो इस वीडियो में इतना ही बने रहे हैं नेक्स रुजगार के साथ आई होप यह वीडियो आप लोगों को पसंद आये तो वीडियो को लाइक करें शेर करें और चैनल को सस्क्राइब करें ठैंक्यू धन्यवाद बने रहे हैं नेक्स